तो यह जो ट्रेंडेस के उपर अगर आपको परफेक्ट रील बनाना होगा तो सबसे पहले तो यहाँ पर आपको खुद की एक वीडियो रेकॉल करके लिए लिए तो मैं आपको वीडियो एक बार दिखाते हो डेमो आप देख सकते हो तो कुछ इस तरीके से आपको एक वीडियो रेकॉल करने हैं जिसका डूरेशन रहेगा वह मिनिममम दस सेकेंड का होना चाहिए तो इसी एक्षन पर आपको एक वीडियो रेकॉल करके ले लेने हैं इसके बाद यहाँ पर आपको पाच फोटो भी यहाँ पर सेलफी ले लेने तो कुछ फर्स्ट जो जएगा कुछ इस पोजिशन में लेना है सेकेंड ऐसे थर्ड ऐसे फोर्थ ऐसे और जो फिफ्ट फुल है वो कुछ इस तरह किसे आपको लेना है तो पाच फोट और एट वीडियो ऐसे आपको रेडी करके रख देना है यह रेडी हो जाने के बाद एक अप्लिकेशन को डाउंणोर करना है जिसका नाम हैज सेकियर वीपैयं जो आप स्क्रीन की उपर देख सकते मैं कर रहा हूं यहार्य यहां अफ्लीकशन डाउंटलोर करना है और यहांट्लोर करने को जो लिए आब परष दो आपको प्लेए स्टोर करना पढ़ेगा और यह दो application आपको आपको डाउनलोड करके लेने हैं अभी आपको सबसे पहले आपका जो mobile लेगा वो internet से या जो भी आपका wifi रेगा उसे connect करके लेना है तो connect हो जाने के बाद सबसे पहले हैं यहापर जो secure VPN का application है इसे आपको open करना है open करने के बाद कुछ इस तरह के interface आपको आपके mobile पर show हो जाएगा अभी नीचे आप देख सकते हैं एक connect का option है पर आपको show हो जाएगा तो इसके उपर आपको click करना है इसके बाद है अपने आप यहापर connect हो जाएगा इसके बाद इस application को आपको यहापर minimize कर देना है प्लोज ने करना सिर्फ minimize कर देने है यह minimize हो जाने के बाद अभी यहापर आपको एक template को यूज़ करना है तो जो template का जो link है वो कुछ इस तरह किसे link है यह link आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा इसे मैं YouTube के description box में ने एड कर सकता है क्योंकि YouTube के guidance के आगे जाता ह है तो यह जो template का जो link है वो आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा और मेरे टेलीग्राम चैनल का link आपको description box में मिल जाएगा तो उस link के उपर आपको सिर्फ एक पर इस तरह किसे click करना है जैसे आप इसे click करोगे तो यह link कुछ इस तरह किसे page यहापर open हो अब नीचे आपको एक use template in cap cut option आजाएगा इसके उपर आपको क्लिक करना है इसके उपर आप जैसे click करोगे तो यहाँ पर जो तो यहाँ पर आप देख सकते हो यह template यहाँ पर play होना चालू हो चुका है तो अब आपको नीचे use template का एक option दिखेगा तो उसके उपर आपको क्लिक करना है अगर वहाँ पर आप टैप करने के बाद यह वादा page नहीं open होता है कभी-कभी यहाँ पर एक error आ जाता है unable to connect to network वगरे तो आपको कुछ निए back आना है जो VPN से connect किया था उसे disconnect करना है फिर से connect करना है फिर से आपको उस link के उपर click करना है ऐसे दो तीन बार करोगे तो यह open हो जाएगा इसके बस screen के right answer पर नीचे अब आप देख से use template का option है उसके उपर click करना है इसके उपर click करने के for example यह वाला folder है इसमें आप देख सकते हैं यह वीडियो वाले section पर जाओगा तो यहापर वीडियो शो हो जाएगा तो सबसे पहले तो यहापर आपको वीडियो को select करना है तो मैं इस वीडियो को select कर लूँगा इसके बस photos वाले section पर जाना है और यहापर अभी यह जो अप देख से तो यहापर आपका जो वीडियो है वो यहापर ready हो जाएगा ready position पर हो जाएगा आप एक बर इसे play करके देख सकते हो यह perfectly बना है या नहीं अभी आप यहापर देख सकते हो perfectly मतलब यह जो वीडियो है वो बन चुका है तो यह हो जाने के बाद screen के राइटन शरी पर उपर आपको एक export को option आजाएगा उसके उपर आपको क्लिक करना है और यहापर एक export without watermark को option आजाएगा इसके उपर क्लिक करना है तो यहापर आपका जो वीडियो है यह export होना शुरू हो जाएगा यह 100% export हो जाने के बाद यहापर अपने आप कुछ play store वगरे open हो सकता है त तो आपको सिर्फ क्या करना है यहापर यह complete हो जाने के बाद कुछ स्थरी से आजाएगा तो इसे आपको minimize करके close कर देना है यह दोनों application को और last में जो आपका VPN का application रहेगा इसे open करके आपर इसे connected है उसे disconnect कर देना है और इसे भी आपको फिर बात में close कर देना है इसके चुका है तो इस तरीके से जो real है इसे आप बना सकते हो without TikTok तो अगर आपको वीडियो सुल लगा और अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनले को भी सब्सक्राइब करें थैंक्यो